दिपिका पादुकोन के फिल्म पदमावत बॉक्स ओफिस पर अच्छा बिजनस कर रही है फिल्म में दिपिका और अन्वीर की जम कर तारीफ भी हो रही है लेकिन दर्शकों के जहन में दिपिका का जोहर सीन सबसे यादगार रहा फिल्म के जोहर सीन में हर कोई उनकी एक्टिंग देखकर हैरान रहे गया लेकिन क्या आपको पता है दिपिका के माता पिता को उनकी फिल्म का सबसे इंपोर्टेंट सीन पसंद नहीं आया जी हाँ ये बात खुद दिपिका ने बताई है और अगर आप भी इसकी वजह जानेंगे तो हैरान रहे जाएंगे दिपिका के मुताबिक फिल्म के आखिर में जोहर सीन में उन्हें मरते हुए देखना उनके पेरेंट्स के लिए काफी मुश्किल था दिपिका ने बताया मेरे पेरेंट्स ने ये फिल्म देखी और उन्हें मुझ पर गर्व हो रहा था फिल्म देखते हुए उनका रियाक्शन ऐसा था कि जैसे सोच रहे हों कि क्या ये हमारी बेटी है दरसल मैं उनके साथ ज्यादा नहीं रहती ऐसे में उन्हें पद्मवत की कहानी का कोई आइडिया नहीं था लेकिन फिल्म के आखरी 15 मिनट मेरे माता पिता के लिए बेहत दर्द भरे साबित हुए मुझे ऐसा देखना उनके लिए बेहत मुश्किल साबित हुआ जोहर के दौरान मैं अपनी जान देती हूँ जो उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आया बताने के 25 जनवरी को रिलीज हुई दिपिका पादुकोन के फिल्म पद्मवत रोज ने रिकॉर्ड बना रही है इंडिया में 100 करोड कमा चुकी ये फिल्म दुनिया भर में 200 करोड से ज्यादा की कमाई कर चुकी है आपको हमारी ये स्टोरी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं